अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सबको आपके अपने चैनल MZR FOODGHR में खुश आमदीद कहता हूँ। आज की जो हमारी रेसिपी है वो है फ्रूट Cake, वो भी घर में आसान तरीके से पाँच मिनट में बनाएं। चलो जी रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक बोल ले लिया और उसे ऑयल लगा लेते हैं। बोल को अच्छी तरीके से ऑयल कोटिंग कर ली है। अब हम एक पेपर ले लेते हैं, पेपर की कटिंग कर ली है। अब इसे भी ऑयल लगा लेते हैं। और सब दोस्तों से गुजारिश करता चलो, जिसने मेरा अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और घंटी के बटन को प्रेस कर दें। और ऑयल का कोटिंग करना पहले इसलिए ज़रूरी होता है कि जल्दी से मटेरियल इसमें शामिल कर लें। अब हम एक बोल ले लेते हैं और बॉल में हम दो अदद अंडे ले लेते हैं। अंडों को लेते हैं तोड़, अब इसमें बॉल में शामिल करते हैं। लो जी, हमारे दो अंडे शामिल हो चुके हैं और अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें घी शामिल करते हैं, कुकिंग ऑयल चार चम्मच कुकिंग ऑयल के शामिल कर लेते हैं। और साथ ही इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जितना आप इसे अच्छे तरीके से मिक्स करते जाइएगा उतना ही बेहतरीन हमारा Cake रेडी हो जाएगा। अब हम दूध ले लेते हैं और इसकी तादाद क्वांटिटी होनी चाहिए कप का तीसरा हिस्सा, और साथ ही इसे अच्छे तरीके से कर लेते हैं मिक्स। अब हम इसमें शामिल करेंगे ग्राइंड की हुई चीनी। वैसे बाज़ार से भी मिल जाती है, अगर ना भी बाय कर पाएँ तो घर से भी, ये तो हर घर की ज़रूरत होती है, लेकर ग्राइंड कर सकते हैं। ये भी हम कप का चौथा हिस्सा शामिल करेंगे या चार चम्मच डाल लेते हैं। और अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं, कहीं बबल बनना शुरू ना हो जाए। अगर बबल बन गए तो वो बिल्कुल हल नहीं होते। अब हम इसमें मैदा शामिल करेंगे और मैदे की क्वांटिटी एक कप होनी चाहिए।
जी हमने शामिल कर लिया और अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लें। एक बात फिर कहता चलूँ कि बबल ना बने, जल्दी जल्दी इसे मिक्स करते जाइएगा, क्योंकि अगर बबल बन गए तो हमारा Cake बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। इसलिए ये है कि इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और साथ ही हम इसमें एक चम्मच बेकिंग पाउडर शामिल करेंगे। हमने हाफ़ चम्मच पहले शामिल कर लिया और हाफ़ चम्मच फिर शामिल कर लिया और अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लें। अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। ये देखिए कैसे बिल्कुल हल हो गया है। अब हम इसे कोटिंग किया हुआ जो ऑयल का डब्बा था पहले उसमें अब इसे डाल लेंगे। लो जी, हमने उसे उस डब्बे में डालिए और अच्छे तरीके से साफ़ कर लीजिएगा। चलो जी, प्रेशर कुकर ले लिया और अब प्रेशर कुकर में रखते हैं स्टैंड और इसके ऊपर इसके ऊपर हम अब डब्बा रख लेते हैं जिसमें मटेरियल डाला था। और अब हम प्रेशर कुकर को कर लेते हैं बंद। और दोस्तों को बताता चलूँ कि बीच में हमने वीडियो स्किप की है। पचास मिनट मीडियम आंच पे रखना है इसे। चूल्हा ऑन कर लिया, ये पचास मिनट हो चुके हैं। पहले बताया था बीच में वीडियो स्किप की थी। हमारा फ्रूट Cake रेडी हो चुका है। ज़्यादा हमारी वीडियो लंबी ना हो इसलिए शॉर्ट कर ली। तो हमारा फ्रूट Cake रेडी हो चुका है। घर में फ्रूट Cake बिल्कुल आसान तरीके से और चंद मिनटों में तैयार है। माशाल्लाह देखिए कितनी प्यारी लुक फ्रूट Cake की आ चुकी है। अगर क्रीम वगैरह लगाना चाहें इसके ऊपर तो क्रीम भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह हम ज़रूर अच्छे तरीके से क्रीम वगैरह लगा के हम डिज़ाइन करके बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर देना। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।